आज का पंचांग आज का देशा शूल पूर्व की तरफ रहेगा तो फिलहाल पूर्व देशा की और यात्र टाल दें आज विशिश क्या है? आज विशिश है कजरी तीच आज का महा उपाय है आज शिप पारवती को सुहाग का सामान भीट करें मेश राशी वालों व्यापार में कुछ नई योजनाओं पर काम शुरू हो सकता है सह कर्मियों का भरपूर सयोग मिलेगा प्रेम संबंधों के लिए दिन अच्छा रहेगा महत्वपून लोगों से मुलाकात हो सकती है व्रिश राशी वालों मानसिक रूप से आज आप स्वस्त महसूस करेंगे जिसके कारण आप पूरी लगन के साथ काम कर पाएंगे आर्थिक स्थिती पहले से बहतर होगी बच्चों के लिए मौज मस्ती वाला दिन रहेगा मिथुन राशी वालों आज आपके भागे के सितारे उचे बने रहेंगे कोई जरूरी काम पूरा हो सकता है पारिवारिक जिम्मदारियों में लगातार वृत्ती होगी दामपत्य जीवन में खटास आ सकती है स्टुडेंट्स को मेहनत के अच्छे परिनाम मिलेंगे करकराशी वालों आज का दिन आपके लिए आध्यात्मिक शेत्र में उन्नती लेकर आएगा छोटे व्यापारियों को व्यवसाय में धनलाब होगा मन में चल रहे विचारों को जीवन साथी के साथ साचा करें शाम को महमान घर आ सकते हैं सिहराशी वालों सिहराशी के जातकों को आज कारे शेत्र में सैयम से काम लेना होगा जल्दबाजी में कोई फैसला ना ने स्टुडेंट्स को शिक्षा के शेत्र में कुछ चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है जीवन साथी के साथ संबंद मधुर रहेंगे कन्यराशी वालों आज का दिन मंगल कारी रहेगा कारोबार को लेकर नई योजनाएं सफल होगी परिवार के प्रती जो जिम्मदारियां हैं उसे अच्छे से पूरा करेंगे खर्चों में वृत्ती देखने को मिल सकती है तुला राशी वालों आज कारी शेत्र में धनलाप की योग है आर्थिक पक्ष पहले से मजबूत होगा वैवाहिक जीवन में कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है लव रिलेशन्शिप में पार्टनर एक दूसरे की भावनाओं की कदर करेंगे वृष्टिक राशी वालों आज कारी शेत्र में अधिक परिश्रम करना पड़ सकता है बेरोजगारों को रोजगार के नए अफसर प्राप्त हो सकते है घर के किसी सदस्य की सेहत को लेकर थोड़ा चिंतित रहेंगे स्टुडेंट्स अपनी पढ़ाई की तरफ ध्यान दे धनु राशी वालों आज कपड़ों के शेत्र से जुड़े लोगों को मुनाफ़ा हो सकता है मशीनरी संबंधित व्यवसाय में कुछ नए ओडर मिल सकते है पारिवारिक माहोल सुक्षान्ति वाला रहे का काम की अधिक्ता से शारिरिक ठकावट हो सकती है मकर राशी वालों प्रापर्टी संबंधिक कार्य में कोई नुक्सान होने की संभाव ना है पैसो के मामले में किसी पर भी आँख बंद करके भरोसा ना करें पती पतनी का अप सीताल मेल खर के वातवरन को खुशाल करेंगा सेहत की बात करें तो पेट में इंफेक्शन हो सकती है कुम्ब राशी वालों मानसिक रूप से आज सुकून महसूस करेंगे बिजनस में लापरवाही से काम ना करें नुक्सान हो सकता है विध्यारती सोशल मीडिया में समय व्यतीत करके पढ़ाई के प्रतिला परवाह रहेंगे मीन राशी वालों फाइनेंस समबंदित काम पर जादा ध्यान दे काम को लेकर किसी पर निर्भरना रहें आर्थिक स्तिती ठीक रही कि स्टूडेंस फ्यर्थ की बातों में ध्यान न दे इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद